तूफान उसे टकराए बिन पश्ती पार नहीं होती बिन महनत के खुलवार कभी गुलजार नहीं होती जो शेर्च गरना हो तो तो भी ललकार नहीं होती बिन प्रयासों के कुछ भी कभी हासिल नहीं होता कोशिश करने बालों की कभी हार नहीं होती किसे हैं शेह सबार मैदाने जंग में वो तिपल ही क्या गिरे जो घुटनों के बल चले ओ ओ ओ ओ इना तह बुलंद जो ना हो अगर तो पत है फिर कैसे मिले कायर की कभी भी दुनिया में जैचाइकार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती मैंने स्टार्ट किया लेकिन यह चोटा सा सफर आप लोगों ने मेरा साथ दिया और कहते भी है मैं अकेला ही चला था जाने में मजदिल मगर लोग साथ आते गई और कारवा बनता गया और सच में आज मैं भूत ही ब्लेस्ट फिल कर रही हूँ आप लोगों का साथ मिला और आप लोगों ने आड़ी शो को इतना उंचाई तक पहुंचाया सभी को मैं थैंक यू कहना चाहूंगी और इतनी बड़ी जो मेरी फैमली बनी मुझे सच में आज बहुत ही अच्छा भी लग रहा है मैं इमोशनल भी हो रही हूँ क्योंकि मुझे ये पता नहीं था कि मैं इतना कुछ कर पाऊंगी लेकिन आप लोगों ने मुझे सपोर्ट किया तो मैं सभी को तह दिल से थैंक यू कहना चाहूंगी थैंक यू सो मॉच एवरिवन आई थिंक आप लोगों की सपोर्ट की वज़स से शायद मैं ना कर पाती लेकिन आप सभी ने मुझे साथ दिया मेरा साथ दिया और ऐसी ऐसी पास्नालेटिया मेरे बीच चूटती गई और आज मैं बिलीव नहीं कर पा रहे हूं कि मैंने 525 एपिसोट किये है और इस Grand Celebration में हमारे बीच आने वाले है संगीत के बादशाह पदम शी अनूव जलोटा जी और पदम शी फेयाज वासिपुदीन डागर जी तो दोस्तों मिलते हैं हमारे आज के आर्टिस से और जानते हैं उनकी जर्नी के बारे में लुट परोग के अच्छिई नूवरे से लुट परोगूड से वास से अच्छिए नुट ह। कि अच्छिग Gold देशवीर और अवार्ड आपकोशिश करने वालों कि कभी हा नहीं होती, मैं जाना चाहूंगी कि आपकी लाइफ में भी कभी ऐसे मुमेंट आए हो जब आपने कोशिश की हो और हा नहीं माने हो यह वो तो बहुत से ऐसे मुमम्न आते हैं जिन्दीगी का नाम ही कोशिश है और कोशिश करने वालों कि कभी हार नहीं होती, you have to be positive, you should always be positive, that really helps. परिशानिया सब के पास आती है लिकिन कोई परिशानी एक बहुत ही सुन्दर गहना है it's a beautiful jewel and whoever wants to keep it in what way this is up to them उस गहने को कोई बहुत सजा के अपने सामने माते पे लगा लेता है कोई उसको सामने साइड में रख लेता है कोई उसको बताना नहीं चाहता कि यह परिशानी थी मेरी कोई बताना चाहता है कि सामने सबसे पहले उसको यह दिखे कि मेरी परिशानी क्या थी तो अलग अलग प्रकार के लोग हैं और उसी तरीके से अपने भाव को व्यक्त करते है तो परेशानिया आनी लाजिम है क्योंकि जब मनुष्य के साथ ही वो उसके विदलब जीवन के साथ ही परेशानी है बलगे कभी ये भी है कि पहले जब सबसे पहले मतलब मनुष्य के आने से पहले इंसान के पहले उनने से पहले माँ परेशान होती है और फिर उसके बार रच तो उसमें बहुत से कुछ चीजहों में दिमाग बैठे बैठे तो यह जहन थोड़ा सा अटक भी जाता है कि नहीं दिमाग में क्या करें या नहीं आनी की वज़ा से तो उसमें जो है कभी कबार भार निकल के जो है बहुत सारी चीज़ें शुलज जाती है जाते हैं तो फिर वो बंदिश में दिमाग में आ जाती है राग में आ जाती है और जो जो टेकनिकल टर्म है, जो जिसमें अटक की वे होते हैं अचीजों से भी बाहर आ जाती है तो बहुत सी चीजों में बहुत कोशिश होती है कि मतलब बहुत से जैसे क्या बोलो मैं मुजिकल बोलू या आउट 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 मुजिक बोलू मझे समझनी आ रहा है क्या वो करूं तो एक बार हम लोग यही थे कि हम दिल्ली जैपूर हमारा तीरित जगह है जाब बावा, बहरामका साब कर गार है कि हम यह जाते हैं कि बहुत देर है तो एक ऐब гाड़ी कवी मैं कुछ सही नहीं कर पाया था तो कुछ ऐसा होगा कि गारी चलते चलते रास्ते में प्सि Chat रूए लेराibility का कि इसरे मिज़िए और रात से 20-25 साल पहले रात को इसे आज को सब्सक्राइब तो बाबा में थे तो हम बहुत परिशाद हो रहे थे कि अधर से अधर अधर कहां जाए तो पता नहीं कहां थे कभी मैं ऐसे कभी चाड़ा नहीं कभी ट्रक पे तो ट्रक वाले ने का कि रसी निप खोड़ो जी आपको इन पड़ेगा आप आपको श्रसी आए बादी गई और फिर वह भी मुझकल से हम वहां से चल प्षक हो आपको जिंदीगी में पीछे बांद के कभी नहीं चली तो बांद के हम थे बहुत दीरे दीरे चलते रहे इसमें जो है दो तीर बार ग्यांवा इस तो कई ऐसी प्रेशा है रहे हम कुछ करते रहे हैं चार पांच छे बज़ गए और दीरे दीरे तो हम वहां पर पहुचे उस जड़ी किसे म्यूजिक में भी हम अटक जाते हैं तो हम जी जी कुछ आपने इतना साथ दिया और जो यह सफर चलता गया आज मैंने 525 एपिसोड कमप्लीट किये है तो थैंक यू कहना चाहूंगी सभी को और मुझे लगता है सर के नैटवर्क इशू है और थोड़ी देर में हमारे साथ पदर्म श्री अनुप चलोटा जी भी जुड़ने वाले है और यह जो celebration है इससे पहले पदर्म श्री हंसराज हंसरी हमारे साथ आने व अग्ञिठ सेन्पल साथ तब हमें घुड़पत की बात करे तो । डंगर घ्राना आप सभी जानते होंगे तो ऌज हम डागर घ्राना के बारे में भी जानेंगे और रुपत की बारे में हैं ठीज सूँरबस्टार जी थैंग्यू आंग्यू सो मॉर मैं ने श्बावrien जी कुछ टीखा है, थैंक यू सो मुष्ट आविवन कुछ टीखा है, थैंक यू सो मुष्ट आविवन कुछ टीखा है, थैंक यू सो मुष्ट आविवन, थोड़ा सा अपवेच कीजिए, और सबसे पहले मैं थैंक यू कहना चाहूंगे, संजा शांगलू सार, संजा बाडली सार, निर्मल बेच सार, अमेश चराज रिवेदी सार, अविश शर्मा, विनीता दे, थैंक यू सो मु आप लोगों ने साथ दिया है, और ब्रिज मोहन शर्मा जी, जितने भी जो दर्शक, बेरी फैंट, सब भी कुम्हें है, थैंक यू सो मुछ आविवन, आइधिक सरकार नेटवर्क इशू है, सब्सक्राइब! जो जो भी हमारे साथ जूड़ी है और सच में आडिरी का जो सफर रहा है बहुत ही यादगार सफर रहा है और चिंदन वर्शी सर आपको भी मैं थैंक यू कहना चाहूंगी आप सभी ने मुझे सपोर्ट किया है हलो हलो यह सब यहीं पता नहीं क्या हो यहाद रूट के सबसे पहले तो डागर गर गराना के बारे में जाना चाहिंगे सर नागर घराना यह नगैंडै कि एक फेमली है जिसे बाधुपत आता है पूजा एक मतब जैसे ốngगह पुजारी जो पूज़नी होता है और मंदिर मंदिर में घारी वह जाता है र कि ममारा मंदिर और दूर्पत की सेवह कर करने के लिए हमारा परीवारवर कि अल्वार की तो है हमारे खाहन्दान को 500 सालों से विए भेरत की और शार dzięki और नहीं के तो हमेशा सब लोग मानन सिंगितो हुपर जी से भी पहले उलिए लीन भी उब ईसकूकर ऑप किए संगीता डरें जी थैंक्यू सो मॉश्च आइधिंग नेटर किश्व है सरका लेकिन कोई बात नहीं आज जो हमारी फैमली है हमारे साथ जुड़ी है आप भी question पूछ सकते हो और comment कर सकते हो जो भी आप आडिरी शो के बारे में जाना चाते हो तो प्लीज आप comment कीजिए और आप से भी बाते करेंगे और जो केख सरेमनी होगी वह थोड़ी ही देर में एट उकलोग होगी और सभी को इन् तो हमारा परिवार 500 साल से सिभई हुआ है और और भी घराने हैं लेकिन हमारा घराना सबसे पुराना है और हम लोग जो आड़ों में रहे हमारे कुछ बुज़ुर्गवार के भी दर्बार में थे मुधल दर्बार में भी थे कापी अंगबर की दर्बार में थे और मुदेपुर में भी हमारे तालोग है जैपुर राज दर्बार संगीतकार्टे और उदैपूर में भी और अलवर में जोदपूर इन सब जगाओं पर हम लोग कोई न कोई वहां पर रहे हैं और जी आजादी की बाद से सब अलग-अलग चैने चले गए दिल्ली बॉम्बे जैपूर पूरा इन सब जगाओं पर हमाई सब कोई न कोई रहा ह है तो हमारी बाबा स्वामी हरिदास जी के हमारे हर गुरॉबहाई लगता है कि वह हमारे गुरु और जी से हमको इस दुरुपत हमारे हमारे श्यारी है और दुरुपत जो है अब अनन्द घुन के चलते हैं, हम बूलते हैं, अम एंड तम तरन अतार लीत्वम, अर्योम नारायन, अर्योम नारायन, एश्वर हम, जो नटर किसू है, आज, अभी शर्मा, तांक यू सो मुश्च, और हमारे जी जी सर तो ये आज अज़ा हो रहा है का अज़ा इन्टरनेट क्या हो रहा है मुझे समन्झ यारंगे में अभी तो रही जी आपकी और से जी आप जी जी आपकी और से नैटर कीशु चल रहा है सर जी जी तो इसी तरीके से हमारा बतपुराना की इसमें आज में रूप पर भी भूट धियान दिया जाते है कि विसारी देव देवताओं की स्थितिया ही गाई जाते हैं और ओम को किस तरीके से अलग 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 तरीके से उचारण हो सकता है अरे अनुद नाशकार दागर साम नमस्कार कैसे जूदूर नमस्कार नमस्कार परनाम सार और थैंक यू सो मुँच सर थैंक यू सो मुँच पर जॉइनिंग अस इतने बड़े कलाकार आये हैं तो मुझे आके इनका स्वागत तो करना ही है दागर साहब हमारे देश के बहुत ही प्रिसितिष्ट परिवार्ट से आते हैं और जब भी कहीं पारंपरिक संगीत पारंपरिक धुरुपद हमार का जिकर होता है तो केवल इनके ही परिभार का जिकर होता है इनों ने हमारे देश में इस पध्धती को जिंदा रखा है और कितने ही लोगों को सिखा रहे हैं मैं इसके लिए आपको नमन करता हूँ ठागर जिनमन करता हूँ हम लोग सब कोशिशी कर रहे हैं हम अलग अलग तरीके से कोशिशी करते रहते हैं अनुम जी और सभी तो यथा सागर है और और कितने प्रकार के संगीत हैं कितने एक कासी विधायें और जो करने को डंगारक को नहीं बचाते उनजयाएं सज बहाते हैं और जहाँ भलादते हैं आप पर एंसे मैं गुफ्तगूँ कर रहा हूं तो बात करते हैं लेकिन गजले भी उसको जो जिस सही तरीक से उर्डू का जो तलफुस को जिस तरीक से ध्यान रखते हैं और इस तरीक से उसका हमाई सुरूप सामने दिखाते हैं मूझ लेखनी है मतलब हमें बड़ा बड़ी खुशी होते हैं तो कई बार साथ में मिलें एक स्टेच के काम भी किया है और हमें बहुत अच्छा लगता है इतनी सहज इनकी सुभाव है कि वह कोई कुछ साम वह ऐसी कुछ भी चीज लेके नहीं चलते कि मैं बजन समराट और कहां कहां पर में साल तो इसके बाद भी जो है जो गजन और जिए लाई नहीं लॉट नहीं गाता हूं मैं तो हलका फुलका गाना गाता हूं बस लोग कहते हैं ना जाते करपा राम की होई ताते करपा करे सब कोई इश्वर की करपा है तो सब की करपा मिल रही है इतना ही और तुक्ष है संगीत जहें संगती का नाव है तो सगत हो जाता है और बिंदी पड़ते ही संगत हो जाता है तो हम लोग वह है है उसकी मात्रा को अगर हम पलट दे तो गती हो जाता है जो समगती हÂं संगती है और वो संगती में हुए हर एक चीज पर बावअ च्छी को सबसे बड़ी प्रकृत धैने मुनश्ERी की शरीक है वो सबसे बड़ी प्रकृत्य है सब कुछ समालते विए उसको उसको आगे को किया और चार की बेट जो है इसकी वज़ा से हम लोग जीवित है तो ले भी है ले के साथ भी हमारा पूरा पूरा सब कुछ सृष्टी बनी वी है और बगएर ले के जो है संगीत और स्वर को समझा नहीं जा सकता तो एक बहुत संगीत आसान नहीं पक्की बाद आप सब लोग यह मान के चलिए जब सोच बहुत साइट लोग सोचते हैं कि यह वाला मुश्किल है यह असान है हर संगीत मुश्किल है इसके अंदर आप लोग जब लगते हैं को लला जब महनत करनी पड़ती है अरे इक हरे गीत के पर उतन ही वैनाज करनी पड़ती है जिसने वह एक अच्छी निकर कि आप तो इसी तरीके से आप आपके जो टाइटल क्या है आपकी कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है कोशिश करते रहते हैं और कोशिश कर रहे हैं इसकी विए से हमें शयद हार नहीं मिल रही है लेकिन हार फिर जो ए आम हमें । आप बताईए जी और सच में सब मैं थैंक यू वर्ड भी आपके लिए बहुत ही छोटा है क्यूंकि आप इतने डाउन टू आर्ट पासनालिटी हो मैं कल की ही बात बताना चाहूंगी पदम श्री हंसराज हंस्ची हमारे भी चाने वाले थे लेकिन उनकी तब्यत खराब हो ग अगर आपका नेम लिया जाए तो इतने डाउन टू आर्ट पासनालिटी जैसे ही मैंने क्यूंकि आज इनके इन दौर में शो है बैक तू बैक तू शो फिर भी सर ने हम हमारे लिए टाइम निकाला सच में सर सलूट तो यू आपको शट शट नमन आप सच में फर्स्ट ऐस इनसान हो आप इस वर्ट के जिन से मिले हूं मैं और मैं बहुत ही ब्लेस्ट फील करती हूं सर आपने अभी भी आप शो है अभी एट ओकलॉक अभी आपका स्टार्ट होने वाला है फिर भी आपने चाइम निकाला है सर हमारे लिए ये मेरे लिए बैस्ट मोमेंट है सर सच म थैंक यू वर्ट भी आपके लिए बहुत कम है सर बहुत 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 शुब कामना देता हूं बहुत अच्छा कर रही है काम आप और समानित रिख्टियों को लाती है लोगों से मिलाती है उनका परिच्छा होता है लोगों से तो ये बहुत अच्छा काम कर रही है मैं त नहीं बार आचुका हूँ आपके इस चैट में तो जल्दी मिलेंगे जल्दी मिलेंगे राज साब किसी मंच के हम लुग जाता हूं हमारे संसकार बार्दी के अमियर चंदी का ध्यान तो गया अगली हुआ है वह बहुत हमारे संगीत जगत में वो कलाकार वैसे प्राटिशनर नहीं दे वो गाते और नहीं दे लेकिन संगीत और कलाकारों के लिए इतने वो पूरा अपने पूरे बोलते यह उनकी आत्मा को शांती मिलें यह हमारी प्रात्ना है यह प्रात्ना है वह सब लोग भी लोग सुन रहे हैं उनको उनकी सच में बहुत बड़ी इस प्रात्ना है यह प्रात्ना है वह सब दो प्रात्ना है वारे यह उनकी ओसराद नहीं चाहां जाए अगर एक लाइन आप सुनाएं तो जी जी ऐसी लागी लगन मीरा हो गई बगन ऐसी लागी लगन मीरा हो गई मगन वो तो गली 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 हरी गुन गाने लगे महलों ने पली बनके जोगन चली मीरा रानी दिवाने काहने लगे ऐसी लागी लगन मीरा हो गई मगन वाँ Sir thank you so much thank you so much thank you thank you thank you thank you so much sir आपने अपना कीम्ती टाइम दिया thank you so much it means a lot it means a lot sir thank you so much thank you so much for joining us Namaskar thank you so much sir आपको भी thank you कहना चाहूंगी और निरमल sir को भी thank you कहना चाहूंगी क्योंकि सच में कोशिश करने वालों कि कभी हार नहीं होती जैसे ही मुझे पता चला कि हंसराज हंसची की तबियत ठीक नहीं है तो मैं थोड़ा सा tension में भी थी और आपने जो अपना कीमती time आज हमारे लिए निकाला है सर तो यह हमारी लिए बहुत बड़ी बात है और जो हमारी family है audience है उन सभी को मैं thank you कहना चाहूंगी thank you so much everyone आप लोगों ने मेरा साथ दिया है और सर आपकी journey की बात करे तो आपने पूरे world में show किये है सर मैं जाना चाहूंगी आपने USA की बात करे सभी maximum सभी country'yoo में shows किये है जाना चाहूंगी आपका दू Eğerнымиोत के बात करे तो बहुत करदी कथी है तो मैं जाना चाहूंगी यह ख्याल से जो ख्याल को जब वी पुराना है यह और जब पर रिचाहू कवर्णन लुटा था तो तीन सवरों पे आधारित था Link जो आप लोग जिग्वेद के आप लोग चारण सुनते रहते हैं, श्लोग चारण, तो सामवेद में always वरोगा प्रियोग होता है, तो ये तपसे उसका है, फिर चंद बने, प्रबंद बने, धुरुव, माठा, धुरुव, माठा, चंद प्रबंद, ये अलग-अलग ये अपने गाइड, गाइड है, तो संगीत विदे अपने आप में संपूर पद जो है, उसको दुरुपद कहा जाता है, और पुरानी शैरी है, बहुत पुरानी शैरी है, जिसके अंदर भारत की संगीत की जितने भी महत्रूर टेक्नीक है, वो सब इसी में है, तो इसके। बार बिस चीजी बनी झासे ख्याल ने भी अपनी टेखनिक चौनी अपनी थाप्निक पन insila都akी, इसके अंदर एदाबा किया, जादरा चैती जो मिए घतन अचैती फिल्मिघ, तो इस में शि स्चिम ही हाना, ऑर खलता ही रहाए और काल रहुं हो ठाल है हमारे जैसे पहुत से शब्दों को गाने का मकसत नहीं है, एक शब्द को आप कितने तरीका से देख सकते हैं, और हम उनिही शब्दों से खुश ayhe assessment जिस नाराजadows, भी आप तो मतलब आप जिस तरीक ऐसे उस शेली को आपके वर्णंग कर सकते हैं, उसी के विपेंड करता है। और जैसे वो अभी जो पर इन उने कहा है लूँ तो मैं जैसे वो बीरा भाई कहीं वह को जों नगो वी यूख कर दो tweakांशिक एंदो कर दो तो एंदिका एंदो ओर हम एंदो टोई नगों प्रवादा्धूनि तुवेपिए नदेसे जारे नदानी नदानी तुप्स प्रवेपिए नदानी जारे नुद्धी नदानी तुफस्यूनि आपर चांड़िक ये नदानी सब्सक्ष्राइब अब ये जो है अब सब्सक्राइब अब सब्सक्राइब अब सब्सक्राइब जए जो है लोगजिए अब ये जो है। अब ये ताज में गटे शोटी है। और इसको अलगे लगे तरीकर से वर्णाग किया जाते है। ओम खन्जार Fill painting ओम ऑते हम अधुकिन मन्झार को अव्या maiorी छग्या है छत्पीuciones चाह jotkaaches झाल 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 झा आपकी वाइस नहीं आरी सा जी थोड़ा सा कर छोड़िये सा जी आपकी आपकी आरी सा आरी सा झम बजय स्थानुट क सकत्षाब करें ने नहां मुझें रागके। प्रेशो डेया बर्गो देवाना रिजने देवाना भ्रगो देवाना भर्गो देवासरी भी। Dip छोरे दिंदे जना अलोग जना हौ Зब्सी बाहिजीं ऩुट्या सबस्टोर्प्अ करना झना जना अंजागन तो इस तरीके से हम लोग का हमारा दृष्टिकून थोड़ा सा अलग है दृष्टिकून तरीके से देखते हैं तो इसी अलग-अलग रस है संगीत के करुणा रस है वीर रस है शान रस है उसको उसका ही बयान किया जाता है शुद बानी, शुद अचारण को किस स्थिश्टी रची गई है तो इसलिए ध्यान किया है जो अपने हाप, मतलब वैसे तो ध्यान के लिए जो है कहते हैं कि दो सोच के बीच में जो अंतराल है उसको ध्यान का जाते है एक सोच जिसमें आप हैं एक सोच के बाद जो दूसरी सोच आई उसके बीच में जो एक अंतराल है उसको ध्यान का जाते है तो हम एक शण को नापना बड़ा मिश्किल है समय को नापा जा सकता है शण को आपना बड़ा मिश्केल है तो यह संगीत और यह विदाएं जो है यह वो शन्व आपको देती है जिसमें आप अपने आपको भूल जाए और वो आपके आदमा पे बहुत इसंदर एक एक निशान लगाके चली जाती है जिससे आप उससे आत्रिक्त होते रहते हैं आपको कु हिसमें आजे जाने की रोश्णी दिखती है यह संघीत का मतलब ही यह है कि आप स्ष्टी के साथ आप मिल के संगती में आ गये यह हमारा यह हमारा फान का उद्दिश्य है कि हमारे परिवार में कि मतलब संगीत को उगलना नहीं है जो है कि जो आपको याद है आपने ड़े उगल दिया हमें हमें और जो टेक्निकल टर्म्स होते न जो जम्जम्य होते हैं यह होती है वह हम लोग नहीं लेते हैं दुर्पन यह मैं साधारन स्वर को साधारन स्वर की तासीर को बयां करना है जिसको सादगी और अपने अपने संदूर्थ नहीं कि तो वो आभुशन लगाने कि इतनी जरूरत नहीं है स्वर अपने आप में एक मुकंबल चीज तरह डर्फक और ऑनकी तरह सम दिए की तरह कि टॉल, इसका ख़र मिश्य को समंदल की तरह समंदल भी हो अपने आप में संपोनहें औरrier समंति लिक्ता उसके अंदर किसी को वाव सर एक फ्रांसी सी टेलिवीजन कमपनी ने आपके उपर एक डॉकुमेंटरी बनाई थी आपके उपर और संगीत के उपर उसके बारे में जाना चाहूंगी प्रांसी सी भी जुर्पदिये हो गया है तो उदर उन्हाने सोचा कि कोई फिल्म बननी चाहिए तो फ्रेंच टेलिविजन और एक और चैनल है वहाँ पर आर्टे उन्हाने उसमें इनिशेटिव लेके हमारे परम्परा क्या है ग्रु शिश्य परम्परा क्या है और एक भारत के संगीत TV कार के घर का वात अबर रहता हैं उसके उपर उन्हाने वह फिल्म जो बहुत वो है फैलम डिविजेंस ने भी हमारे पर बनाई है डागर परिवार पर को इसमें अलग-अलग खांदान के अलग-अलग दूरूब वाव सर आपकी पहली बड़ी रिकॉर्दिंग नाइंटी टू में हुई थी स्विटाजर लेंड एन भारत और जपान में जी वह एटी नाइन में होई थी पिटाजी के दियान के बाद मैं गया था वहां पर ताउजी के साथ ही गया था जी तो इंदिया में बहुति के बाद मीजिक टुड़ें वालों ने डिपॉड किया था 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 जूजी के साथ है तो उसके बाद तो म्यूजिक पुड़े में बाद में भी नांटीफाइब भी है कई है पिर अपर अमेरिका में भी 2000 में हो गवा है मेरा Switzerland में तो मेरा कई बार जाना हुआ ही हुआ है फ्रांस में युनिसको में एक हफते में चार कंसर्ट हो थे वाव जी एक हफते में चार कंसर्ट हो थे और वो मेरे बहुत ही यादगार समय है और Millennium Peace Summit होई थी न्यू यू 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 नेशन में जिसमें सारे सारे दुनिया के गुरू धरम गुरू वहां पर इकटे होए थे में जिसुने लू यू यू इनेशन में जिसके आग्यू यू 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 यूथो नेंकर अग वहाय थे जरना पांट जंगें Rs 5 इयू यू तो बारत में तो अपनी जगह पर है ही है भारत में रहते हैं लेकिन जो भारत से भाग जब तरंगा कहीं दिख जाता है तो बहुत इस ऐसा लेकिन जो मंदिरों में जो कारिक्रम होने वो इसका लगी अनुभ होता है कि पहले पुरान पहले जो है ओडियन्स पीछे बैठा करती थी और हम स्वायम मंदिर में सामने बैठके प्रस्तुति देते हैं अब वक्त के साथ वो चेंज रजवारों से बदला आप रजवारों के अब तो बहुत कुछ चेंज होए है सर्थ यह तो बहुत चेंज हो गया जूआ है अब तो बहुत चेंज होगया है यह जान लेगी है, लेकिन थी कह हम इंटरनेट के दोरा हम देखे जा रहे हैं, हम वही दूसरी से बात कर पा रहे हैं, और यह बहुत अच्छा है, एक वह है कि दुनिया में पहुच रही है हमारी अवाइब, और एक बात जगा पहुच जाती है, लेकिन लाइफ प्रफॉर्म कि अपनी जगाई है, और वह बहुत अच्छे हम रहता है, अब जैसे मैं हमेशा यह बोलता हूं और मैं अपने आपको फिर रिपीट कर रहा हूं, हम लोग प्रफॉर्मेंस करते हैं तो हम लोग बहां पर जाते हैं, अपना आईने में अपना मुख देख लेते हैं कि हम ऐस अपने आपको साही करद कृझा रहे हैं, हम आपको बहुत थेल्यचर देखनी अपने आपको साही हो हम अपने आपको देखने हैं पर लोग ई. तो वो भी उसका आनदी दिश्ट जी जी यार ये अभी आज की टेक्निक बहुत अच्छी है और टेक्नोलिजी को बहुत करते हैं तेक्नोलिजी को कि इसमें क्या से क्या कर रहे हैं और कहां तर पहुंच रहे हैं लेकिन तो हुमन टश्योंच भी आज रहे हैं तो ग्यार टो हुवाइद सब्सक्राइल दिश्ट आज पार हुआ हैं तो फील का वस्टाइब का ये थे वट्डू अजी एक चीज को महसूस करके उसका प्रभाव पढ़ना, आपके आत्मारे प्रभाव पढ़ना आपके वेड्यत्य के प्रभाव पढ़ना, उसका बहुत प्रभाव है, एक मावेश है गार अलग अनुजां बहुत है. जे, राइट सर, आपने बिल्कुल सही कहा है, और हमारी साथ दिवेश शर्मा जी जुड़े है, थैंक्यू सो मॉच प्रग्या शर्मा जी जुड़े है, थैंक्यू सो मॉच मैं, पंकी शर्मा जी, अक्षे मैं कुमार अश्ची, प्रवीन सिंग जी, जो की भूती अच्छे सि जुबेर हुसीन वार्सी जी, थैंक्यू सो मॉच सर, हर्योम जलोटा जी, थैंक्यू सो मॉच अंजय कुमार जी, अभी शर्मा मकुंदलाल, शर्मा गजल, सिंगर रियास खान जी, थैंक्यू सो मॉच एवरिवन, जो जो भी जुड़े है, जिनके में नेम नहीं पड़ पा करप सब्सक्राइज कि मेरे। प्रिम का था लिक्मर्ट इन कुरॉट ़िर खुटुट है दी। हम से बाता है तो मैं सिखा रहा था चीhat दे काते मुझे फोन आया ओपनानी करे दी हूं अफेर्स से फोन है हूं से साहए कर आब हो है क्या हो गया पता कि यह पर शांट से पर दीफ थाहिए है यह दिनों नहीं कि पर करेंगा धिक पर बात करेंगे सब il सक्रिटरेशाब करेंगे लगों में ist ciao अगल मैं जुंपहा हूना इस हिए पिर मैं कि स्कार व्हुल्य ऑसमेडे कियो जा सी कि यह रहिए कि नहीं प्रवार्व प्रवार्व थे सब्सक्राइब करें नहीं थे सब्सक्राइब से कि नहीं खुछा आगा था आप राष्पती बवें जाते ही हैं और बहुत सुन्दर बात यह है कि अहां पर आप्टे आवर्ड तो इस टाइन प्रतिब पार्ट तरीक्टी जी ती तो वो वोगदी साधारन तरीकटे से आप उदर देख ली सारे तस्वीर आपकी अच्छी आजाएगी तो बतला वो देशन डरेक्टी तो लुग बढ़ बहुत अच्छा लगा किंगो हम लोग इत्रा ओंग के आवार्ड लेदी कि लिए राश्वाटी है किता स्वीर के लिए जी तो इस वाज़ एगा नाइस थी तो अच्छी आपकी उड़न नहीं अच्छी आपकी ईच्छी पालगा के लिए आपकी इन यदी को बनाई रखने और सम्रित करने में आझा तो कि दूट बहुत लिए बटाट लागर परिवार का बहुत बड़ा योगदान है सर्व क्योंकि कहीं न कहीं दुरुपत की बात करें तो वो लुप्त होता जा रहा था लेकिन आप लोगों ने इस परंपरा को कायम रखा सच में आपकी पूरी फैमिली को शत्षत नमंद सर्व और आज सच में आपको पैने भ कोजी पूझा नहीं हो तो हम दुर्पत के लिए तर माफ़ा को जो आना हो ता में सबलोग कोशिश करें रहें कि हर आजमी किन रहा ही कितने यहां के लूड़न सींगर हैं कि अपकर सलिक यहाँ सारे अपनी जवाप पर बड़ा काम कर रहे हैं। कि इतना विराठ संस्कृतिक विभाग नहीं है इतना विराठ हमारे पास तो एक continent में इतनी सारी चीजे होती हैं हमारे इस शेतर में इतनी सा उन जगाउं से बहुत अतुल है। हमारा मन बहुता है। हम कचμεते हैं। uso करों हुच के से विखा टेश के लिए कोष करें। इह ही हमारी हमारी या साल। कि लोह डिये राता है कि según हम वाँ सावज की बारे में आपका क्या कहना है जो अच्छा है, जो उनका संगीत है, जो उनका संगीत है, उसके साफ़ से अच्छा है, आप एक संगीत बुरा हम यह कहना नहीं क्शन करते हैं, इसे भी लोग आनन ले रहें, आप कुछ ना कुछ रॉक म्यूसिक मिह तने सारे लोग को मिली रहा हुगा, ओचलते रहते कुछ तो आनंद मिल रहा है है लेकिन हम गई साथ भी का अनंद वाली लोग इसमें हम लोग हम लोग का अनंद का डिस्रिप्चिन ही अलग है entertainment का इस में लोग सोचते entertainment entertainment का मतलब freak out नहीं है entertainment वा इसलब इसमें एंटर अंदर जाने दो पहले स्कुए उसको भार उचाल देना उखाड देना का मतलब नहीं है अंदर जाके इस मेंट टूए वो आपको खुद अटेंड करेगा संगीत जो है या विदा जो है किसी प्रकार की भी चीज जिससे आप आनद उठाना जाकर तो एंटरेंबंट का मतलब यह है लड़े एंटर फर्स्ट इसमेंट टूए अपको खुद खुद वो करेगी आपको कहने की जरूरत नहीं पड़िए जी कि आको क्या मैसूश हो रहा है तो एंटरेंबंट के भी बहुत सारे अलग पहलू है और बहुत सारे अलग जो उसके definitions है और हर definitions में हर आदमी को गूंगता है कि हम हमारा definition वह सबसे संपूर है सबसे सही है हर आदमी किसी को किसी को भी परमात्मा ने रेपीट नहीं किया है हर आदमी को आजादी है अपने अनुसाद देशने के लिए अपने हिसाब से लेकिन अगर आप भाड़ती हैं तो आप अपनी सब्वेताओं को समाज से चलए खृपा करके बहुत ज़रूरी है तो कि लुप्त हो रहा है लोग खो रहे हैं अपने अपने आपको खो रहे हैं अपने आपको खोईए अपने आपको ढूड़िए अपने आपको ढूड़ने का मतलब हम योग भी कर रहे हैं एक ध्यान एक ऐसी एक विधी है या विधा भी बोल सकते हैं कि आपको अपने आप से मुलाकात करवाने की एक टेक्नीक है कि आपको अपने आप से मिलवाने की तो संगीत इस तरह का जो संगीत है वो आपको आपको अपने आप से करने की एक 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 अपॉर्चिनिटी देती है, तो तौ बहुत कुछ है, वी लिसन फ्यू, तो इसे दरह के से हम देखते दो बहुत सारी चीज हैं, हम फोकुस कुछ कमी चीजह के लेके आप आप तो आपके मन में क्या है, क्या चल रहा है, तो अपने मन को भी प्रवित्र करने की जरूरत है, अपनी सोच को प्रवित्र करने की जरूरत है, अपनी दृष्टी को प्रवित्र करने की जरूरत है, अपनी नजरिये को प्रवित्र करने की जरूरत है, तो तब जाके बहुत सारी चीजों में आपको आनन्द आएगा है। सब को जीने की रा है। वैसे तुम्हें मा के लिए बोलता हूं, हम सब उसके जैसे हैं, पर उसके जैसा कोई नहीं, जलक तो सब में आती हैं, पर फलक में ऐसा कोई नहीं, जलक तो सब में आती हैं, पर फलक में ऐसा कोई नहीं, जलक तो सब में आती हैं, पर फलक में ऐसा कोई नहीं, जलक तो सब मे तो अध्यात्मिकता से भागने की जरूरत नहीं है। पोड़ा सा समरकन् करेंगे, स्बर समर्पन करेंगे, अपने श्वांस को समर्पन करेंगे। आपको कुछ न कुछ जरूर हासिल हो। स्वर का नाम समर्पन भी है। स्वर का मतलब है आदासा और स्वाहा, स्वाहा, वैसे तो अगनी की पतनी है हूं। स्वाहा, लेकिन असल में वो समर्पन है, समीधा भी सासे है, स्वर भी सासे, सरिफ्वती भी सासे, संगीद भी सासे, संबोधन भी सासे, स्वच भी सासे, स्वर्ण भी सासे, श्वाज भी सासे, कितनी सारी चीज़े है, शुरूब भी सासे है, कितनी सारी चीज़े होगी सारांग्ष भी सास है, संस्क्रती भी सास है, संस्कार भी सास है, सोर्य भी सास है, सोक्ष्म भी सास है, कितनी सारी चीज़ें सास है, हर राग में साँ जरूर होता है, कूपने सा को खोजने की जबन है कि स्वयम को खोजने की Zistance कंपने आपको खोजने की जबन की आपने आपको जानिये आपने आपको पहचानिये और और अपने आप वो पैचान के, दुनिया में अपनी पैचान बढ़ाई है, और दुनिया में पैचान अपनी, क्योंकि हर एक आदमी अपने आप में नुमाया है, हम सब नुमाया है, तो नहीं, तो नहीं सु रहते हैं, हम सब्सुरें के अपनी की दूरां करते हैं, कुछ और लोग अलग तरीके से सादना करते हैं, तो हर आपनी सादना कर रहा है, और यही मेरी आचाना प्रत्त्तुरिये। अच्छाए कि है सब लोग स्वस्त रहें सादक रहें और संसार को बहुत अच्छी अपनी संबोधन करके अपना शुंदर एक व्यक्तित्व है जो महेंख है अपने सुगन्द जो है वो हर आदमी तक पहुंचाएं सबस्क्राइब को है कि सुखन्द को है हर आदमी के अलग करे कि हनुवफ करता है अलग कि अनुबद सब्कार्म करता है अपनी कि बिटी की अनुसार ही वो उसको उसको अनुभव करता है और उसके अनुसार उसको उसको लाइक और डिसलाइक करता है तो स्वरों को साधना या स्वरों को सुनना या स्वरों को गाना या उस खुश्बू को पहलाने की कोशिश है तो हर एक आद भी नहीं सुन से तो उन सब को हरो हमको जोtit है हमें दिखाना है हमें gebracht करना है हमारी क्या ख़ची दिखा सखें क्या करनाς कि कोशिश कि उंको क्या करちゃा है किछ कौन सी सुगंद पसंदें क्यूं पसन मैं उस्स चीज को बताना चाहिए वह भिष्प हाग ले को लिए से वियुए नहीं समझाएंगा, दिनिया में वह चीजें नहीं समझा एका पूरा दोहीं सवाल हुदे नहीं जोग से कला है. नहीं समझाें। को में से कतीट आतो हो तो और से नहीं समय होता है। हyes, no, cancel, Skillshare ऋमद नहीं रवी नहीं से लिक होता कभी, पर दिमाग लगाते हैं कोशिश करती हैं तो कम्प्यूटर भी पूरी तरीके से समझ भी आ है और कम्प्यूटर हमारे मस्तिषक का एक छोटा सा अंश्ण कि यह क्या क्या कर रहा है तो यह हमारे जो सरों पर जो डॉमिनेट कर रहा है यह हमारा माइड है यह रेश्लेस बीस्ट है यह रेश्लेस बीस्ट है यह आठ से थोड़ा सा काबू में आता है संगीत द्वारा काबू में थोड़ा भास आता है थोड़ी देर के लिए भी केंट मिट है तो कि काम ही है के सोचना में हर वकब सोचता रहता है, उसको उसको अफ जिसके उपा वदूमिन कर रहा है, शmee की उप्र शारीर के उपर डामिनीट कर रहा है, उसको उसको बचाना है, तो भी फाइंड égal लॉजिक उसको चाहिए, एक सकंद में लॉजिक मिल जाती कैं झाल किया, यह क्यों किया नही किया but logic is beautiful but. logic is also beautiful. We can appreciate things in logic also, illogically also, logic is also beautiful. we are always finding the logic for everything. और कोई चीज एनुभव की है, तो इसको में लग जाते है कि क्यूं अच्छा लगा, यह क्यूं अच्छा नहीं लगा, तो कि दुमाग को हर चीज में लॉजिक चाहिए, क्यों यह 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 इत्से बड़ा डिजिटल कोई चीज है ही नहीं, और दिल कुछी चीज को गिनना नह हाइने चाहती है, हाइट दसे लाइ तो कंस दिल और आत्मा कीस नहीं जाहिए है, दिल दिमाग की बीच में आत्मा जो आत्मा जिस चीज को कहते है उसी का मादी। तो आत्मा brain-blowing music नहीं चाहिए है, mind-blowing performance, mind blowing music, soul-touching music, soul-touching performance, our soul-touching to slow down doesn't mean that it is, it is, even if you are in rhythm, if you are in balanced rhythm, it is beautiful. So you have to appreciate yourself, appreciating yourself doesn't mean that you have to you don't have to appreciate others. . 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 , . फिलोसोफी है इसकी लाइफ की, be it रिक्षा पुलर, एक रिक्षा चलाने वाला हो, चाहे वो एक पासे ड्राइबर हो, चाहे वो एक मिनिस्टर हो, चाहे वो एक इंजीनियर हो, चाहे एक संगीतकार हो, यह जो भी कुछ हो, तो सब का एक सिधान्त है, उसी से वो हर चीज को फोकस करते हैं, जैसे हाट किस तरीके से लिखते हैं, इंग्लिश में, अब हिंदी में तो नहीं मैं वो कर रहा हूं, लेकिन इंग्लिश में किस तरीके से लिखते हैं, बोली, हुआ है, इसे हाट ही, ही आर्ट हो गया, ही आर्ट हो गया, पिर अगर और शब्दों को थोड़ा कम कर दो तो एर भी है, फिर उलट फेर कर दो तो तो टीर भी है, कितना सारी चीज़ होगी अच्छा हार्ट में से पहला एल्फबट निकाल के सबसे आखिर में रख दीजिए फिर कौन सा शब्द बन जाता है हाँ हाट में से हैच सबसे पहला एच हटा के सबसे लास्ट में लगा दीजिए तो क्या हो जाएगा कीर्ट हीजिए और्ट एफ था लगार्ट वर्त है अर्थ चीजिए प्जीए लीगर लासफर रट्य उन्ट चीजिए अटनुजिए यह크ार्ट ल्ली है यहां है डुट्य BiologyBone So, how do you connect things? You have to find your ways. Arts creates star. A-R-T-S. Arts creates star. S-T-A-R. What else do you make? The rats do you make? Right now, a-R. So we can go and go on with this type of things. Sh Spring Melodyovski, Sh Spring Gelato Please. Sh Spring Gelato there. क्रिश्म को क्रिश्र आम को क्या चाहिए? माता भवानी को क्या चाहिए? अब ये रहना ये बिल्कुल उनका दो क्यांकि क्या चाहिए? बिल्कुल उनका जोटीम काईा चाहिए? ये ये घर कोकी उनका आमता भवानी को क्या चाहिए? ये ये डु खरें नी ये ग Blessed खरें जल स्थ्षाए स्थी श्थ्थीत्व श्थार चाहिए? ग्हाकरो हुर माता छौ मुलन रख पो नी जे माता पुश बावनी जे माता पुर झे माता जे प्यों को वो है नगरत जाहि जाला विए मांता सरस्मत चारता विदा आदे वो माता का वो रूप भी है, माता का ये दूप भी है, जिस तरीक ऐसे आप आपके जो भाव है जा के अंदर जा के अंदर जा के अंदर जो क्या चल गा है? उसकी वो मिसाल सब कुछ है, वो हुई रिफ्लेक्शन जो है वो आप दिखाता है, वो दिखाना चाहिए। वाव सर्, आज आपने हमें संगीत रूपी अम्रित दिया है सर्, हम धन्य हो गए सर् सब्सेंद को इतना अपने आप से दूर नहीं समझे, इतना कड़वा नहीं है मन में आठका हुआ है कि तो नहीं समझाएगा, classical, classical जिग्यासा है, एक चीज़ को जानने के वाद आप और जानने की आपको जिग्यासा होती, जिग्यासा है, तो एक रिफाइनमेंट है, ग्लासिकल जो है वो क्लासिकल वो गलासिकल तो एक लग बात लेकिन क्लासिकल आपसे इतना दूर नहीं है इतने हम लोगों के अपने मनों में अपने जिवावों में उसके रुखिया सब्सक्राइब को इतनी नहीं है लोग को नहीं सुन पाते हैं या हमें नहीं नहीं देख पाते हैं रोग कि अलग की अलग दिए लेकिं हम सब लोग अपनी जिगां कांवकरूें कुछ लोग यह बहुत अक्छे इक डोट है फोठ पापौलर हैं फेमस感 है ल statut कामें डिलोड है we are known हम लोग इस नहीं हम लोग पॉपलर में यह यह दोग जानते हैं मंग है दिखा ही है। लेकिन हमादी भी कोशिश है। भारत इन चीजों भी अग्स्रिवर करें। दो चीज जो लोग सामें इनhö weas. इन कोभी दिखा हैं। उनको भी सामने लेके आए। कि कुक इतना इतनी, इतनी कोई चीज बुरी है? इतना इतना बुरा है। आस्ति सगी इतना बुरा है यह को खोगत पार्ट सब्सक्राइए 10 दित गुरुजी विठागे चले एक एक दिन बिठा दिया आपको रस आना शुरू हो ए जाता है condition । इतनी निरत चीज पर वीज़ए लगा दी बेवकूफ । हमारा परिवार बेवकूफ वीज़ए लगा दी दृख्वत में इतनी निरत चीज पर अजुछनी की वात है को यी निरत चीज पर इसके इंतर रस नहीं सबसे सुन्दर समय कौन सा समय है जवाब चाहिए हुए सबसे सुन्दर समय कौन सा समय कुछ कोई अगर है अभी तक लोग कुछ सुन रहे हैं चले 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 सबसे सुन्दर समय कौन सा समय है सबसे सुन्दर समय तो मैं वही कहना चाहूंगी जो कि हमारी पेडिया जो आप लोगों ने इतना अच्छा म्यूजिक बनाया था जो परंपरा को आगे वड़ाया वही समय सबसे अच्छा समय है जो आपको सुने का मौका मिला है आप जैसे गुणी आर्टिस्ट को जिन्हों ने इस परंपरा शास्ट्यों संगीत की परंपरा को अभी तक कायम रखा है यह हमारे लिए सबसे अच्छा समय है सर अभी कि मैं बात करूंगी यह यह जवाब हो सकता है सबसे अच्छा समय कोई ओडियंस में कहना चाहूंगी कि आप भी कमेंट कर सकते हो अगर सुन रहे हैं तो मुझे जल्दी से पता जी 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 हमारे साथ बहुत सारे जो आर्टिस्ट भी है जुड़े जो की सिंगर भी है ब्रिजमोहन शर्मा जी बहुत एच्छे सिंगर है सब लोग मुजकी बहुत बहुतारी जी थाअ जी बहुत अंधू जी अफिए जी एक ही अच्छंग के बाट करी तो बहुत करी और पार यह च्छे सित्य शर्मा जी थी बहुत। प्रकार की गाने काते हूंगे पता नहीं मेरी बात कैसे लग रही है, सॉहिआ भी लग रही है, दूस्री है, लिकिन सबसे सुन्दर समय वो समय है, सबसे सुन्दर समय बो समय है, जब समय का अबास Wasam हो, और जब हम कुछ काम कर रहे होते हैं उसके अंदर इसमें हो जाते हैं हमें पता ही नहीं चलता कि समय कितना कितना बीजिया और वो समय कितनी देर का भी हो क्या कुछ सेकंड्स का हो या कुछ घंटे का हो यह घंटे का हो तीस मुटे का हो तितनी देर का भी हो उसकी खुपसूर्ति उस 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 शान की यह हो और आपकी एनरजी जो है आपकी थकन हो सब कुछ को दूर करका बता है गंटों सुनने के बाद गंटों बैठे रहने के बाद हुआद भी आपके आपके द और उगर हुरा ऊसी तरीगेशियां तरीगे सरी आपको पुर्जा हुच आप तो वो सबसे सुन्दर समय है जब आपको संभी गई आवाद से तो संगीत आपको उन प्राणों पर लेके चला तो स्वर स्वर जो है स्वर को मतलब यही है आदसा और वा स्वाह स्वाह समीदा भी सा से समीदा उठा के हम अगनी मिलाज स्वाह आदसा हटा दो तो क्या रह जाता है आदसा हटा दो तो क्या रह जाता है वर बूर आपकी इच्छा मेरे में नहीं पूरी हो रही है हर आजमी की इच्छा उसमें पूरी रही है जो वर मांग रहा है तुसका वर पूरा हो रहा है वारे बपर Depend करता हम क्या मांग रहें उससे през'd तो स्वर के जो सादक है, स्वर के जो उपासक है, वो जब साधना करते हैं, तो स्वर भी फिर उनको आशिरवाद देता है, उनको बर मिलता है, तो पर डिपेंड करता है कि हम क्या मागए, ले मिसा, वो तो यथा सागर है, समंदर में से कोई भी लहर खाली नहीं आती है, हाँ कुड़ा ही लेकि आ ये कुछ भी लेकि आ जा, खाली नहीं है? तो स्वरों पे समर्पित करें, जो भी संगीत कार है, जो भी संगीत नहां पे बाकर लोग अच्छा अच्छा करने वाले ही एक तुछ कलाकार है जो अपनी तरीके से कोशिश करते हैं कि हमारी हमारी वी साधना और लोग तक पहुंच जाएं तो सबसे सुन्दर समय वो समय समय का याब आशनी वो समय कभी भी आ सकता है जब सरस्वती अपनी अपनी विद्या प्रदान करती है जब वो आशिवात देती है तो कहीं पर भी देती है फिर आप यह भी हो जिए कि आपको अपने रूम में जाना है जा आप संधीत करना है वहीं पर यह आपकी जवाब मिलेगा कि आपको कहीं पर जवाब मिलेगा, यह जगा सही नहीं, यहां पर मैं तो कैसे दर्शन हो सकते हैं, पर मातमा हर जगा पर दर्शन दे सकता है, पर मातमा हर जगा पर दर्शन दे सकता है, तो मात सरस्वती भी कहीं कि भी आपके, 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 आपमे विद्या डाल सकती है तो इसी तरीके से मैं आपको बहुत बहुत शुब कामना है देता हूं तो मैं तो बोलता रहूं को कितनी जेर होगी मुझे पता लिए लेकिन आप इसी तरीके से आप और भी कारिक्रम करते रही है और यह आपको पुरुषकार मिलें और एक हजार वाप जब आपको एपिसोड होगा तो हमने याद कर लिएगा जैसे भी हो तो और लुग को भी उस सबको सबको आजर और सबको समान जो इची देर तक हमको सुनबें सबको शुक्का आपने आज हमें संगीत रूपी अम्रित दिया है और हमारी लिए आज यह बेस्ट मुमेंट था जो हमने स्वर की बारे में जाना और सच में बहुत ही अच्छा लगा सर आपसे मिलकर और भ आपने आज चार चांद लगा दिये और आपने अपना क्योंती ताइम हमें दिया यह हमारी लिए बहुत बढ़ी बात थी सार थैंक्यू सू मुझ सू मुझ एंश शच्छन मन सर आपको और आपकी फैमिली को अधिक़् दन्याद कर सकते दूआ सब के हाथ में सब दूआ कर इसी तरीके से आगे बढ़ता रहे और हमारी भारत के लिए प्राचीन सभ्यता है वो आगे बढ़ते रहे जी वो किसी किसी वजा से भी बदले में बदले में जी जी थैंक यू सुमाज है थैंक यू सुमाज शाटनमान से आपको । थैंक यू सोमाज है यू सवमाज प्रग्या शार्माजी थैंक यू सुमाज और सच में यह बहुत बड़ी अच्वमेंट्स इंक यू मैं थैंक यू कहना चाहूंगी अनिल देवा जी थैंक यू सो माज और सच में 525 एपीसूट मैंने complete किये है और सच में कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती और आप भी कोशिश किजिए और देखते रिए the RDD show कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती और अब भी आपसे थोड़ी देर में मिलते हैं केक ceremony पे लता राजिस्टाको जी थैंक यू सो मश थैंक यू सो मश एवरीवन जो जो भी हमारे साथ जुड़े है थैंक यू सो मश एंड इट मींस अलोट कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती रिज शर्मा जी अभिनंदन आपने पांच सो एपिसोड इस खुबसरत प्रोग्राम का complete किया दसरा के शुबकामना हैं आपको और आपके शो को आपके सभी परिवार को और सब आपके पार्टिसिपेंट के परिवार को बहुत बहुत प्यार Congratulations और जैकी दादा को भी मैं थैंक यू कहना चाहूंगी शिल्पी सैनी मैं को भी थैंक यू कहना चाहूंगी थैंक यू सो मश मैं और थैंक यू सो मश जैकी दादा आपने मुझे ब्लैसिंग दी यह मेरे लिए बहुत भड़ी अचीवमेंट थी क्यूंकि लेजंडरी जो हमारी देश के लेजंडरी एक्टर है उन्होंने विष्ट किया यह आडडिडी शो के लिए और आडडी शो की फैमली के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट थी Thank you so much everyone जिन लोगों ने भी मुझे समानित किया है चाहे world record हो, चाहे national record हो चाहे blissful India हो सभी को साइतियो देओ अवार्ड हो और Bollywood का अवार्ड हो कापी अवार्ड मिले हैं मुझे इस शो के लिए सभी को मैं thank you कहना चाहूंगी आप लोगों ने मेरे काम को सराहा और मुझे support किया सबसे पहले निर्मल सर को मैं thank you कहना चाहूंगी अमित चरज रिवेदी, अवी शर्मा भी निता दी सभी को thank you और जो मेरी family जूड़ी है Bridgemont प्रग्या शर्मा जी सभी को thank you Anil Deva जी, thank you so much everyone, thank you so much प्रयासों के कुछ भी कभी हासिल नहीं होता कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती कित है शहसबार मैदाने जंग में वो तिपल ही क्या गिरे जो घुटनों के बल चले ओ, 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 इराद है बुलंद जो ना हो अगर तो पतह फिर कैसे मिले कायर की कभी भी दुनिया में जैजाइकार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती